सुप्रभात। कक्षा पहली, विषय हिंदी, उपविषय पाठ एक, ए, आई की मात्रा, व्याख्यान संख्या दो। बच्चों, हम सीख रहे हैं ए और ऐ की मात्रा को। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ए की मात्रा एक है लगती, ऊपर से लगती, और आई की मात्रा दो है लगती और ऊपर ही लगती, यानी कि ए से एड़ी की एक मात्रा, ए से एड़ी की एक मात्रा, ऐ से ऐनक की दो मात्राएँ, ऐ से ऐनक की दो मात्राएँ। ठीक है, देखिए ए से एड़ी की एक मात्रा और ये ऊपर लगती है। ऐसे ऐनक की दो मात्राएँ होती हैं और ये दोनों भी किसी भी व्यंजन पर ऊपर ही लगती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का कार्य। तो बच्चों, सबसे पहले हम बनाएंगे तीन लाइन का फॉर्मेट। यहाँ आपको दिनांक डालनी है और जिस दिन आप इस कार्य को करेंगे उस दिन की दिनांक यहाँ पे आप डालेंगे। बीच में आपको डालना है पाठ एक और उसके नीचे डालना है ए आई की मात्रा। यहाँ आप दिन डालेंगे जिस दिन आप इस कार्य को करेंगे और उसके नीचे आप डालेंगे कक्षा कार्य। तो चलिए एक बार पुनः बताइए मुझे कि ये किस, ये क्या लिखा हुआ है? ए। और मैंने क्या बताया है? ए की एक मात्रा और वो ऊपर लगती। और ये क्या है? ए। और ए की दो मात्राएं होती हैं और दोनों ऊपर ही लगती हैं। जैसा कि कल हमने क्या किया, व्यंजनों में लगाकर इनको सीखा। देखिए एक बार, अगर कै में ए की मात्रा लगाई तो क्या पढ़ेंगे? के।
और के में ऐ की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? कै। के, कै। ऐसे ही चे में ए की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? चे। और चे में ऐ की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? चै। चे, चै। के, कै। अच्छा, टे में ए की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? टे। और टे में ऐ की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? टै। टे, टै। ऐसे ही तै में ए की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? ते। तै में ऐ की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? तै। ते, तै। पे में ए की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? पे। और पे में आई की मात्रा लगाएँगे तो क्या पढ़ेंगे? पै। चलिए एक बार दोहराइए। के, कै, चे, चै, टे, टै, ते, तै, पे, पै। तो बच्चों, इस प्रकार से हम किसी भी व्यंजन में इन मात्राओं को लगाकर उनका उच्चारण आसानी से कर लेंगे। चलिए बच्चों, देखिए मैंने यहाँ दिया है ए आई की मात्रा के शब्द बनाइए। अब हम ए और ऐ की मात्रा के कुछ शब्द बनाएँगे। देखिए क्या है ये? ए और ए की एक मात्रा, और ये क्या है? ए, और ए की दो मात्राएँ होती हैं। ये आपको हमेशा याद रखना है। चलिए सबसे पहले हम ए से शब्द बनाते हैं। देखिए ए के, क्या शब्द बन गया ये? पढ़िए। एक, एक। अब देखिए ऐसे बनाते हैं। ए न के। अब पढ़िए ए नक, एक ए नक। अब देखिए दूसरा शब्द बनाते हैं। ए से लिखिए ए ल ब म।
क्या बन गया? एल्बम। क्या बन गया? एल्बम। अब ऐसे बनाइए। ए, रे में आ की मात्रा रा, व, ते, ऐरावत। और ऐरावत किसे कहते हैं पता है आपको? हाथी को। राजा इंद्र के पास ऐरावत नाम का हाथी था, जिसकी वो सवारी करते थे। ठीक है, अब चलिए इसको एक बार पढ़िए। एक एक, ऐनक ऐनक, ए, ल, ब, म, एल्बम। और ये क्या लिखा हुआ है? ए रावत ऐरावत। अब चलिए, अब हम मात्रा सहित शब्द बनाएंगे। ठीक है, चलिए क्या लिखिए। के में ए की मात्रा क्या पढ़ेंगे? के। फिर क्या लिख दीजिए, क्या बन गया? केक। क्या बन गया? केक। अब चलिए के में ए की मात्रा लगाइए और ए की दो मात्राएं होती हैं। से, से में आ की मात्रा, क्या बन गया? पढ़िए इसे। कै सा, कै सा, के क, कै सा। अब चलिए ख से बनाते हैं। ख में ए की मात्रा, खे ते, क्या पढ़ेंगे? खेत। क्या पढ़ेंगे? खेत। अब चलिए ख में ऐ की मात्रा, खे रे, खैर, खेत खैर, खेत खैर। देखा आपने कितनी आसानी से इन शब्दों को लिख लिया और पढ़ लिया। अब चलिए, अब चलिए हम नया शब्द बनाते हैं। देखिए क्या है ये? तय। तय में एक ही मात्रा, क्या पढ़ेंगे? ते। और फिर हम लिख दें ले, क्या बन गया? पढ़िए तेल, तेल। अच्छा देखिए ते में ए की मात्रा लगाई, क्या पढ़ेंगे? ते।
और रे लिख दे। क्या बन गया? तैर। तेल, तैर। अच्छा चलिए लिखिए ब। ब में एक मात्रा लगाइए, क्या पढ़ेंगे? बे। रे लिख दीजिए, क्या बन गया? बेर। फिर से ब लिखिए, ब में दो मात्राएं ए की, क्या पढ़ेंगे? बै ले बैल। बेर, बैल। बेर, बैल। अब चलिए से बनाइए। से में एक ही मात्रा, क्या पढ़ेंगे? से। बे लिखिए, क्या बन गया? सेब। क्या बन गया? सेब। अब इधर से लिखिए, से में ए की मात्रा यानी कि दो मात्रा लगाइए, लिखिए रे। पढ़िए क्या बन गया? सैर। सेब, सैर। अब चलिए अगला शब्द लिखिए। लिखिए पे। पे में एक ही मात्रा, ड़, ड के नीचे बिंदी ड़। क्या पढ़ेंगे? पेड़। क्या पढ़ेंगे? पेड़। अब चलिए पे लिखिए, पे में ए की मात्रा, रे लिख दीजिए। अब पढ़िए क्या बन गया? पैर। पेड़, पैर। चलिए एक बार इसकी दोहराई कर लेते हैं। एक एक, ए नक ऐनक, एल्बम एल्बम, ए रावत ऐरावत, केक केक, कैसा कैसा, खेत खेत, खैर खैर, तेल तेल, तैर तैर, बेर बेर, बैल बैल, सेब सेब, सैर सैर, पेड़ पेड़, पैर पैर। तो देखा बच्चों, आपने कितनी आसानी से इन शब्दों को पढ़ लिया।
अब आज का गृह कार्य। प्यारे बच्चों, आज मैंने आपको गृह कार्य दिया है कि ए, ऐ की मात्रा के दस दस शब्द लिखो। एक बार मैं पुनः दोहराती हूँ। आज मैंने आपको गृह कार्य में कार्य दिया है कि ए, ऐ की मात्रा के दस दस शब्द आपको सुंदर लेख में फॉर्मेट बना के अपनी कॉपी में लिखने हैं। ठीक है? और मात्राओं का भी ध्यान रखना है। तो चलिए अब चर्चा करते हैं कल के गृह कार्य की। प्यारे बच्चों, व्याख्यान संख्या एक में मैंने आपको गृह कार्य दिया था कि ए, ऐ की मात्रा लगाकर व्यंजन क से म तक लिखो। आपको ए और ऐ की मात्रा लगाकर व्यंजन क से म तक लिखना था। आशा है आपने इस कार्य को कर लिया होगा। चलिए एक बार हम दोहराई कर लेते हैं। चलिए, के, कै, खि, खै, गे, गए, घे, घै, चे, चै, छे, छै, जे, जय, झे, झै, टे, टै, ठे, ठै, डे, डै, ढे, ढै, ते, तै, थे, थै, दे, दै, धे, धै, ने, नै, पे, पै, फे, फै, बे, बै, भे, भै, मे, मैं। तो बच्चों, इस प्रकार से आपको व्यंजन कैसे मैं में ए और ऐ की मात्रा को लगाकर सुंदर लेख में लिखना था। आपने इस कार्य को कर लिया है ना? तो आप लिखने के बाद में उसकी इस प्रकार से दोहराई भी करेंगे। आशा है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।